नमस्कार, welcome to Exservicemen India YouTube channel. दोस्तों, disability pension का बारे में आप तो जानते ही हैं, पर आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्या ब्रोंकियल अस्थमा केसेस में आपको disability pension मिलेगा। अगर मिलेगा तो कितना मिलेगा, कितने परसेंटेज होने पर आपको कितना disability pension मिलेगा। सो दोस्तों, मेन वीडियो में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। सो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि disability pension मिलने के लिए मेन जो क्राइटेरिया होता है वो है कि आपका डिसेबिलिटी का कुछ क्राइटेरिया देखा जाता है। अगर वो क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं तो आपको तभी disability pension मिलता है। जो आज का जो डिस्कशन का विषय है वह है ब्रोंकियल अस्थमा। देखिए, ब्रोंकियल अस्थमा में बहुत लोग पीड़ित होते हैं, खास करके जो लोग हाई एल्टीट्यूड में रहते हैं या जो हर कंडीशन में रहते हैं, जो क्लाइमेटिक कंडीशन का वजह से बहुत लोगों को ब्रोंकियल अस्थमा सर्विस के दौरान हो जाता है। पर क्या आपको लगता है सभी को disability pension मिलता है? नहीं मिलता है, ज़्यादातर लोगों को नहीं मिलता है। पर क्यों नहीं मिलता है? देखिए, इसके लिए आपको जानना पड़ेगा कि disability pension मिलने के लिए जो दो क्राइटेरिया होते हैं वो क्या है। Criteria number one, number one criteria ये है कि आपका जो डिसेबिलिटी है वो डिसेबिलिटी आपका जो डॉक्यूमेंट्स है उसमें ऐसे लिखा हुआ होना चाहिए कि आपका disability should be either attributable to military service और एग्रीवेटेड बाय मिलिट्री सर्विस, यानी कि आपका जो डिसेबिलिटी है वो मिलिट्री सर्विस का वजह से हुआ है या फिर मिलिट्री सर्विस का दौरान हुआ है, यानी कि मिलिट्री सर्विस का साथ कोई ना कोई कनेक्शन होना चाहिए, या तो डायरेक्टली कोई रीज़न होगा या फिर इनडायरेक्ट या कैजुअल लिंक कुछ ना कुछ होगा आपका डिसेबिलिटी का साथ आपका मिलिट्री सर्विस का। तो ये दोनों में से कोई एक में अगर यस है तभी आपको disability pension मिल सकता है। ये सोल क्राइटेरिया नहीं है, यानी कि केवल यही क्राइटेरिया फुलफिल करेंगे तो आपको disability pension मिल जाएगा, ऐसा भी नहीं है। और भी ये क्राइटेरिया बाकी है। वो क्राइटेरिया क्या है? देखिए, आप जानते हैं कि मिनिमम 20% डिसेबिलिटी होना चाहिए, पर ये सही नहीं है। सबके लिए 20% का जो कैपिंग है मिनिमम वो नहीं है। खास करके जो इनवैलिड मेडिकल केसेस होते हैं, जैसे कि फौज आपको मेडिकल का वजह से रिलीज़ कर रहे हैं, यानी कि आप इनवैलिड मेडिकल बोर्ड आउट हो रहे हैं, वो कई तरह का हो सकता है। जैसे कि आप परमानेंट कैटेगरी, एलएमसी कैटेगरी हो गए, तो आपसे पूछा जाता है कि आप फर्दर सर्विस के लिए विलिंग है या नहीं है, यानी कि आपको शेल्टर्ड अपॉइंटमेंट दिया जा रहा है, उस अपॉइंटमेंट में आप सर्विस करना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं। अगर आप विलिंग अनविलिंग जो भी देते हैं, जिस भी कारण से अगर आपको रिलीज़ किया जाता है तो मेडिकल इनवैलिड केस ट्रीट किया जाता है। इस केस में आपका वन परसेंट भी डिसेबिलिटी होगा तब भी आपको disability pension मिलेगा, क्योंकि इस केस में आपका जो वन परसेंट डिसेबिलिटी है वो कन्वर्टेड हो जाता है, ब्रॉडबैंड हो जाता है फिफ्टी परसेंट में। सो फ्रेंड्स, क्या है कि इनवैलिड आउट जो केस है इसमें ट्वेंटी परसेंट का कैपिंग नहीं है। अब किसके लिए है ट्वेंटी परसेंट? जैसे कि आप प्रीमेच्योर रिटायरमेंट जा रहे हैं या फिर आप पूरा सर्विस करके आप नॉर्मल रिटायरमेंट जा रहे हैं पर आप एलएमसी है, उस केस में आपको disability pension अगर लेना है तो आपका जो डिसेबिलिटी है वो मिनिमम ट्वेंटी परसेंट होना ज़रूरी है। तो दोस्तों, अब आपको पता चल गया, अब जो ब्रोंकियल अस्थमा है ये एक ऐसी बीमारी है, इसको जब डॉक्टर्स असेस करते हैं, जब इसका लिंक बैठाते हैं कि आपका ये जो बीमारी है इसका कारण क्या है, इसके लिए आपसे पूछा जाता है। और जब डॉक्टर ये देखते हैं कि इसका पीछे फौज का कोई भी एक्टिविटीज़ जो है रिस्पॉन्सिबल नहीं है इसके लिए, आपका ये बीमारी के लिए, तो not aggravated and not attributable लिखा जाता है आपका मेडिकल डॉक्यूमेंट्स में, यानी कि A F M S F fifteen में। अगर वही अगर डॉक्टर को ये पता चलता है कि फौज का किसी एक्टिविटीज़ का वजह से या फौज का सर्विस का स्ट्रेस एंड स्ट्रेन का वजह से आपका ये बीमारी हुआ है फौज का सर्विस का दौरान, तो आपका जो ये बीमारी है ये एग्रीवेटेड बाय मिलिट्री सर्विस लिखा जाता है। ब्रोंकियल अस्थमा कभी भी आ, कभी भी क्या 99.9% केसेस में ये होता है कि एट्रीब्यूटेबल नहीं होता है, मेनली एग्रीवेटेड हो सकता है अगर डॉक्टर को ये लगता है कि आपका जो ये बीमारी है इसका कारण है मिलिट्री सर्विस का स्ट्रेस एंड स्ट्रेन और कोई अन्य कारण होगा तो। सो फ्रेंड्स, अगर आपका ये है तो आपको ज़रूर disability pension मिलेगा। उम्मीद है कि आपका जो क्वेश्चन था उसका जवाब मैं सही से दे पाया हूँ। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है, किसी तरह का कोई क्वेश्चन है, तो आप ज़रूर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखिए। और अगर आपको किसी भी बात का कोई भी क्लैरिफिकेशन चाहिए तो आप ज़रूर हमारा जो वेबसाइट है वहाँ विजिट कीजिए W W W dot Exservicemen India dot info या फिर हमें मेल कीजिए ex serviceman India info at Gmail dot com. So दोस्तों, आज के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।